हेलो दोस्तों, मैं APS आपका स्वागत करता हूं हमारे चैनल स्टडी विद मोटिवेशन में। तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे UPPCL के जो पेंडिंग एग्जाम है, जैसे आपका TG2 का है और असिस्टेंट अकाउंटेंट का है, उसके बारे में कि कब तक अब इसका एग्ज़ाम हो सकता है। तो अब दोस्तों आयोग जो है एक्टिव हो गया है। आपने देखा ही होगा कि Executive Assistant, Camp Assistant और कंप्यूटर असिस्टेंट के जो स्किल टेस्ट के Admit card हैं उनको जारी कर दिया गया है। अब दोस्तों जो बारी है वो TG2 वालों की है और आपका जो एग्ज़ाम है वो नेक्स्ट मंथ मई में पूरी संभावना है आपका एग्ज़ाम हो जाएगा। और उसके बाद दोस्तों आपका असिस्टेंट अकाउंटेंट का एग्ज़ाम होगा। तो जो Executive Assistant की जो टाइपिंग है दोस्तों वो 25 अप्रैल से स्टार्ट है और ये आपकी जो टाइपिंग है ये लास्ट अप्रैल तक ख़त्म हो जाएगी। और उसके बाद दोस्तों, क्योंकि दोस्तों Executive Assistant की टाइपिंग ज़्यादा दिन चलेगी Camp Assistant और कंप्यूटर असिस्टेंट के कंपेयर में, क्योंकि दोस्तों इन दोनों बच्चे कम हैं और Executive Assistant में बच्चे ज़्यादा हैं। तो अगर हम बात कर लेते हैं कि जो आपका TG2 है उसके Admit card कब तक जारी होने की संभावना है, कि कब तक इसका Admit card जारी हो सकता है। तो दोस्तों अगर आपका एग्ज़ाम 15 मई के आसपास, TG2 का एग्ज़ाम अगर 15 मई के आसपास होता है तो आपका जो Admit card है दोस्तों वो आपका लास्ट अप्रैल तक जारी किया जा सकता है कि आपका जो Admit card है वो लास्ट अप्रैल के आसपास जारी कर दिया जाए। तो अगर दोस्तों आपका एग्ज़ाम लास्ट मई जाता है तो आपका जो Admit card है वो आपका मई के फर्स्ट वीक में देखने को मिलेगा। लेकिन अभी दोस्तों पूरी संभावना है कि आपका जो एग्ज़ाम है वो 15 अप्रैल के आसपास हो जाएगा TG2 का। तो आयोग चाहे तो आपका जो TG2 का और असिस्टेंट अकाउंटेंट इन दोनों का एग्ज़ाम मई में करा सकता है दोस्तों। तो अगर आपका 15 अप्रैल के से पहले आपका अगर TG2 का एग्ज़ाम हो जाता है, सॉरी 15 मई के से पहले अगर आपका TG2 का एग्ज़ाम हो जाता है तो लास्ट मई में आपका असिस्टेंट अकाउंटेंट का भी एग्ज़ाम हो सकता है। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो Admit card जारी किए गए हैं उसमें से आपका देखिए यहाँ पे Executive Assistant का और उसके बाद यहाँ पे Camp Assistant आपको दिख रहा होगा ग्रेड थर्ड और यहाँ पे कंप्यूटर असिस्टेंट, ये आपके लगातार जो है 3 Admit card जारी किए गए हैं। अब, अब यहाँ पे दोस्तों जल्द ही आपको यहाँ पे ही आपको TG2 का Admit card भी देखने को मिल सकता है लास्ट अप्रैल तक, उम्मीद है दोस्तों। तो आपका जो एग्ज़ाम है वो आपका मई में पूरी तरह संभावना है, इसीलिए आप जो है अपनी कमर कस लीजिए और अपनी तैयारी को धार दीजिए और अपनी एक सीट ज़रूर इस डिपार्टमेंट में पक्की करिए। तो दोस्तों ये आप Executive Assistant सॉरी आपका जो TG2 का है और असिस्टेंट अकाउंटेंट के जो बच्चे हैं वो अपना एग्ज़ाम मई में ही मान के चलें कि आपका एग्ज़ाम मई में होना है और आप अपनी तैयारी को अंतिम रूप दीजिए। तो दोस्तों जिन लोगों की टाइपिंग है उनके लिए बेस्ट ऑफ लक उनको, क्योंकि वो अपनी टाइपिंग से अच्छे से प्रैक्टिस करें और इसमें आपकी टाइपिंग अच्छी होगी तो आप, आप, आपका जो आ, आने के चांसेस ज़्यादा होंगे। तो आप स्पीड अप पे अपना ध्यान दीजिए और अपनी ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करिए और अपनी एक सीट आप भी अपनी एक सीट UPPCL में पक्की करिए। तो दोस्तों ये महत्वपूर्ण सूचना मुझे आप लोगों के साथ शेयर करनी थी। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा, अगर पसंद आया हुआ तो लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।